हेलो फ्रेंड्स यह है वीडियो नमर 15 और इस वीडियो में भी हम 10 बेस्ट कोशिन डिसकस करेंगे जो कि आपके रिलेटेड होंगे बाल, विकास, एवं, सिक्चा, सास्त से तो इससे पहले मैं वीडियो नमर 1-14 अल्रेडी अपलोड कर चुका हूँ तो अगर आपने वो सारी वीडियो नहीं देखी हैं तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रवाइड कर दूँआ तो आप इसली उन लिंक्स पे क्लिक करके वो सारी वीडियो को देख सकते हैं जिसके अंदर मैंने दददस बेस्ट कोईशन आपके लिए डिसक्स किया हैं और वो आपके वेरियस टीचिंग एक्जाम जैसे की CTAT, UPTAT, REIT, KBS, PRT, HTAT, DSSB, MPTAT and all other TAT के लिए important होंगे और Child Development and Pedagogy से मैंने और भी बहुत सारी वीडियो अपलोड की हैं जैसे की थियोरी से related वीडियो हैं, personality से related वीडियो हैं तो उन वीडियो को भी आप मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं तो स्टार्ट करते हैं ये वीडियो सबसे पहला question है आपका भारत में आंगनवाडी केंद्रों के माध्यम से दी जाने वाली पूरु प्रात्मिक सिक्षा यानि की Pre-Primary Education डैस के अंदर गत आती है तो जो आपको पता होगा जैसे की भारत में आंगनवाडी सिक्षा चल रही है तो वो है प्राइमरी एजुकेशन से पहले यानि की जो प्राइमरी एजुकेशन होती है उससे पहले जो सिक्षा दी जाती है वो किसके अंदर गत आती है तो आप्शन से आपके Ministry of Social Justice and Empowerment यानि की समाजिक न्याय और अधिकारिक्ता मंतरा ले सेकिंड आप्शन है आपका Ministry of Health and Family Welfare यानि की स्वास्त और परिवार कल्यान मंतरा ले थर्ड आप्शन है आपका Ministry of Human and Child Development महिला और बाल विकास मंतरा ले और लास्ट है आपका Ministry of Human Resource Development जिससे आप बोलते हो MHRD या फिर HRD मानव संसादन विकास मंतरा ले तो जो आपका Pre-Primary Education आता है इंडिया के अंदर मतलब की आंगनवाडी सेंटर्स के अंदर वो होता है आपका Option No.3 इसका Correct answer है Ministry of Human and Child Development इसके दो डिपार्टमेंट आपका क्या है School Education को देखता है जिसके अंदर Primary Upper Primary Secondary और Higher Secondary आती है और आपका जो दूसरा डिपार्टमेंट है वो है आपका और भी Higher Education जैसे कि College Education में हो गया Technical Education में हो गया साथ में Scholarship प्रोवाइड की जाती है और प्रेजेंट जो इनके मिनिस्टर हैं MHRD के वो हैं आपके प्रकास जावेड कर और ये 26 सिप्टमबर 1985 में यह आपका establishment हुआ था 26 सिप्टमबर 1985 में तो इस तरीके से जो इसका आंसर होगा फस्ट का वो Option No.3 क्या होगा Correct answer होगा Question No.2 है आपका Critical thinking is an aspect of यानि की गहन चिंतन निम्न का एक पहलू है तो Option से आपके बायस यानि की पक्षपात Second है आपका reasoning तर्क Third Option है आपका belief यानि की विश्वास और last है आपका emotion यानि की भावना तो जो critical thinking है वो किसका एक पहलू है वो है आपका Option No.2 जो है आपका reasoning यानि की तर्क किस तर्के से कि आपको जैसे पता है critical thinking क्या होता है critical thinking आपका एक logical connections होता है ideas के बीच में क्यों क्योंकि आप कोई भी बात को नहीं और हां में कैसे जवाब दे सकते हो अगर आप किसी से कोई सवाल पूछते हो अगर आपको लगता है कि उसका सवाल गलत उसका जवाब गलत है तो आप बोलते हो नहीं आप गलत बोल रहे हो क्यों क्योंकि आप उस fact को जानते हो इसलिए आप बोल सकते हो कि हाँ ये गलत है यानि कि उसके पीछे तर्क कर सकते हो को reasoning कर सकते हो इसी तरीके से यानि कि facts के बाद यानि कि जो आपके पास information है और वह information सच होनी चाहिए रियल होनी चाहिए उसके बाद आप को judgment दे सकते हो ओके तब उसको कहते हैं critical thinking ओके जैसे आप film वेगरा में देखते हो कि judge के सामने कोई भी बिना evidence के अगर बात करता है तो वह उस बात को नहीं मानता है जब तक उसके पास कोई पक्का फुरूफ या evidence ना जाए जो facts पे related होते हैं ओके next है question number third question number third the judgment of quality of teaching depends on यानि कि सिक्षण की गुन्वता का निर्भर करता है कि आप teaching की quality किस तरीके से जज़ करोगे option से आपके developing a relationships यानि की संबंदों को विक्सित करने पर second option आपका attainment of information जानकारी की प्राप्ति पर third आपका discipline यानि की अनुशाशन पर and last option आपका fourth overall development of student यानि की छात्रों के समग्र विकास पर कि कि किस तरीके से बच्चों का पूरा development हो personality development के साथ उनका thinking development हो अच्छी तरीके से learning कर सकें वो ओके तो option नमर जो fourth है इसका correct answer हो जागा कि हम quality of teaching को judge करेंगे overall development of student के base पर next है question नमर fourth है आपका the abbreviated term ADHD denotes जो आपका ये ADHD denotes है वो इसकी full form पूछा है कि क्या होगी آپ्षन से आपके attention deficit hyper sensitivity disorder ध्यान अभाव अत्ती संवेधन सिलता विकार second है आपका attention deficit hyper activity disorder ध्यान अभाव सक्रीयता विकार third है आपका active deficit hyper activity disorder यानि कि श्क्रिय अभाव शक्रीयता विकार यानि कि आक्रमाक्ता अभाव सक्रियता विकार तो ADHD होता है आपका जो ऑप्शन नमर टू है अटेंशन डेफिसित हाइपर एक्टिविटी डिसॉडर इस वाले चीज को मैंने यानि कि यह है आपकी लर्निंग डिसॉडर तो लर्निंग डिसेबिलिटी की वीडियो मैं अपलो उसमें जाके देख सकते हैं वो मेरी वीडियो कुशन नमर फिफ्ट आपका विच वन अव दी फॉलोइंग इस नोट यहां नोट पूछा है एन इंटर्नल फेक्टर ओफ एटेंशन निम्न लिखित में से क्या ध्यान या फिर अवधान का एक आंतरी कारक नहीं है तो एटे बन फॉल्का उाटा इंट्रेस्ट सेकिंद आबको मॉटिफ कि थर्ड आता है आपका मैंड सैट और लाश्ट आता है मूट्स एंड एंट़िट्व स्ट इंटीट्व डिशतों से चार चीचिजी होती है जिसकी वज़शा से हम को मूईन्टरनल फेक्टर को पता कर सकते हैं अटेंशन के तो आप ऑप्शेन देख सकते हो पहלה इंटरश्ट आपका तो जैसे मैंने बताए इंटरश्ट होता है इंटरर्नल फैक्टर में इंटेंसिटी आपका नहीं होता है तो इस तरिके से नोट फेक्टर में तो यह करेक्ट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट है कोशन नुमर शिक्स ते आपका विच ओफ फॉलॉइंग फेक्टर्स डिट कोलबर्ग फोकस ओन इस थियोरी ओफ मॉरैलिटी कोलबर्ग अपने नैतिकता के सिधान्त में निमलिखित कारकों में से किस पर ध्यान क सिधान दिया था तो उस थियोरी में उन्होंने किस पर ज्यादा फोकस किया है आपके फैमिली इंफ्लेंस यानि की परिवार प्रभुत्व सेकिन आपका कॉगनिटिव डवलप्मेंट संग्यानात्मक विकास थार्ड आपका कल्चर संस्कृति और ऑप्शन नमर फॉर्थ पर जेंडर डिफ्रेंट्स के लिंग बेद तो उन्होंने जो मोरल ड्री में फोकस किया है उससे किया है संग्यानात्मक विकास पर उन्होंने ज्यादा फोकस किया है ओकेश्ट नमर सैवन था दापका विक of the following is not mean objective ओंटिनियूस औंड कम्रेहश इवलिएशन यानि कि निमलिखित में से क्या सतत एवं व्यापक मुल्यांकन का उद्देश नहीं है आपको नहीं पूछा है इसमें तो जो भी आपका नेगेटिव कमेंट होगा या नेगेटिव ऑप्शन होगा वह आपका राइट आंसर हो जाएगा तो पढ़ लेते हैं उप्शन इसमें प्लांट टीचिंग लर्निंग सिच्वेशन यानि कि सिक्षण अधिकम स्थितियों की योजना त्यार करना तो यह होता है आपका सिसी में सेकिंड अप्शन आपका कॉम्निकेट दा चाइल्ड्स प्रोग्रेस टु डिफरेंट स्टेकोल्डर्स यानि कि बच्चे की प्रगति को विभिन हित धारकों को बताना तो यह सिसी का अब्जेक्टिव है उद्देश्य है थार्ड अप्शन आपका मैप चेंजेज इन चाइल्ड लर्निंग एंड डेवलप्मेंट यानि कि बच्चे के अधिगम और विकास में परिवर्तनों का मानचित्र बनाना तो यह भी आपका सिसी का अब्जेक्टिव है फोर्थ है आपका इनकलकेट फिर्स इन माइंड ऑफ प्यूपिल सो डेट यार एबल टू पर कर सके तो यह बिल्कुल गलत कमेंट है और नेगिटिव आंसर है तो इस तरीके से नहीं पूछा है नहीं तो ऑप्शन नमर फॉर्थ है आपका राइट आंसर नेक्स्ट है कोशन नमर एट्थ विच आफ दी फॉलोइंग इस नोट यहांपे भी नोट पूछा है आरिस्क फ आएंगे ऑप्शन से आपके चाइल्ड हुड नेगलीजेंस यानि की बाले वस्ताला परवाई कि आप बच्चों को भूल जाओ बच्चों पर ध्यान ना दो सेकेंड आपका अब्यूज यानि की दुर्वेफार करना सेकेंड आपका पीयर रिजेक्शन यानिकी सहकर्मी औ आपका एक फैक्टर नहीं है ड्रग यूज के लिए जो की आपका डैरेक्ली यानिकी प्रतेक चुरूब से माता-पिता उत्तरदाई उसके लिए ठहराए जाएंगे तो पीयर पीयर रिजेक्शन आपका क्या हुआ राइट आंसर हो जाएगा ओके नेक्स्ट है कुशन नमर आकार में फिट नहीं हो सकता इस नई जानकारी को इस आकार में फिट करने के लिए वो कौन सी प्रक्रिय अपनाएगा ओके यहाँ पर बात हो रही है इसकीमा की और एक्जिस्टिंग इसकीमा की जैसा कि हमें पता है कि प्याजे ने हमें कॉगनितिव डवल्लप्मेंट की दिये और उसके अंदर ने उन्होंने स्कीमा की भी बात किये अड़ेप्टेशन की भी बात किये और इसकीमा को उन्होंने क्या बता है pocket of information यानि कि हर एक इंडिविज्वल हर एक बच्चे के पास कुछ ना कुछ information होती है जो की प्रिवेशली लर्ण होती है तो यहां पर जो बात हो रही है कि उसको पता है कि वह नहीं आता है लेकिन वह कुटता नहीं है लेकिन उसको जो नई information पता चलिए तो उसको का फिट करने के लिए कौन सी प्रोसेस को अपनाएगा वह तो अप्शन से आपके डिस इकलिपरेशन यानि की आसन तुलन सेकेंड आपका एकोमोडेट यानि की समयोजन और थर्ड आपका एक बच्चे को आज की परिक्षा के लिए याद किये गए हिंदी अक्षरों को इसमरंड करना उसके द्वारा कल लिखे गए कंणड परिक्षा के कारण कठिन लगता है इस घटना को किस नाम से जाना जाता है वगत के क्षिशन कहा रहा हैं कि एक इस्टुडेंट है उसने कल परिक्षा दिए जो कि यह करन्नत की परिक्षा अब उसको नijkस्त जो ऑगसां देना वह हैं हिंदी की जिसमें उसको हिंदी के एक्षर को याद करने में कठिनाई हो रही है तो यह बिल्कुल रिजेंट वर्क है उसको नई चीज सीखनी है ओके तो इस फिनोमेन को क्या कहते हैं जिसमें उसको प्रोब्लम आ रही है सीखने में फिर्स्ट औप्षन है आपका रिट्रो एक्टिव इंटरफ तो इस तरीके से इसका राइट आंसर हो जाएगा तो यह प्रोएक्टिव इंटर फ्रेंस होता है आपका कि आपको एक नई लर्निंग सीखनी है बट पुरानी लर्निंग के विज़े से उसमें कठनाई आ रही है कठनाई पैदा हो रही है ओके तो इस तरीके से इस कोशन में भी यही हो रहा है उसके साथ और जस्ट इसका पोजिट जो हो जागा वह जागा रिट्रो एक्टिव इंटरफरेंस यानि कि कि अगर हम को नई लर्निंग करते हैं और नई लर्निंग की जैसे क्या होता है पुराณी लर्ने को भूल जाते हैं की तो हमने इस वीडियो में प्रिस्ट बांतोे च्च्च Frankly कोशन डिस्कस कियों कर्षिए लिए बैट होब हैूब आपको वी पसंद आई हो अगर अच्छी लगई हो तो प्लीज लाइक करें कमेंट करें और और चैनल पर पहली बार है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब ते के लिए थेंक यू